अखलेश की रागनी सोनकर ने डिप्टे सीम ब्रजेश पाठक से किया ऐसा सवाल जब आफ देने में लगे हिचकनी 25 करोड के आबादी वाले यूपी में स्वास विवस्था का हाल रागनी ने प्रूफ किया तो दिखा बेहाल रागनी सोनकर ने प्रियागराज शूट आउट कभी किया जिक्र अगर ऐसा होता तो बद सकती थी उमेश पाल की जान प्रियागराज उमेश पाल मडर का जिक्र कर रागनी ने योगी सरकार से क्या मांगा मचली शेहर से विधायक रागनी सूनकर सफा की ऐसी विधायक हैं जो सरकार से मुस्कुराते हुए सवाल पूछती है बावजू दिसकी सरकार को उस सवाल का जवाब देने में बहुत माथा पच्ची करनी पड़ती है इस वाद डॉक्टर रागनी सूनकर ने डिप्टी सीम ब्रजेश पाठक से ऐसा ही सवाल किया और उस सवाल का जवाब रागनी के पास था तो उन्होंने उसका जवाब दिया अगर आप भी सुनेंगे तो हैरान हो जाएंगे 25 करोड से जादा अबादी वाले यूपी में बस यही है हाला कि रागनी की सवाल जवाब को सुनकर जब डिप्टी सीम ब्रजेश पाठक जवाब देने के लिए आए तो उन्हों ये कहने में बहुत ही परिशानी हुई अब तक स्वास्त विवस्ता के मोचे पर ऐसा नहीं होना चाहिए था लेकिन था तो ऐसा ही आप भी सुनिए सफा विधायक रागनी सोनकर ने विधान सबामे स्वास्त विवस्ता के मोचे पर क्या सरकार से पूछा और डिप्टी सीम ब्रजेश पाठक ने क्या जवाब दिया अध्या ब्रजी पेवास्त पर देश हैं इसमें स्वेम एक देश की ताकत है और यहां के मासूम लोगों की जनता की वोट से सेंटर की सरकार बनती है और यहां सिर्फ और सिर्फ तीन ट्रॉमा सेंटर है मैं आपके माध्यम से यहाँ पर यह भी बताना चाहूँगी कि Trauma Center एक ऐसी जगा होती है जहाँ पर आए दिंग हो रहे road traffic accidents हो जिस तरीके से अभी recently हुआ प्रयाग राज में bombardment और gunshot injury इस तरीके के cases हो किसी तरीके के कोई घर में accidents हो जिसमें लोग गिर जाते हैं या फिर burn injuries जो की बहुती कश्ट दायक होती है इनके treatments in Trauma Centers में होते हैं और हमारे पास सिर्फ और सिर्फ तीन Trauma Centers है अगर Ministry of Road and Transport and Highway का अगर Central का data देखे तो उसके अनुसार उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा road accidents हो रहा है चाहे वो आपका State Highway हो, National Highway हो, Expressway हो या फिर ग्रामीन की सड़के हो तो मेरा ये सवाल है अद्यक जी कि जनपदबार Trauma Centers की स्थापना सरकार क्या कराएगी और कराएगी तो तब तब कराएगी क्या आपके इस कारेकाल में आप आश्वाशन देते हैं कि आप जनपदबार Trauma Centers को स्थापित करेंगे साथी साथ में ये कहना चाहती हो अद्यक जी की 30% से ज़्यादा जो आवादी है उत्तर प्रदेश की RBI data के अनुसार वो below poverty line है और उसके बार low socio economic का हमारे जो population है वो बहुत आई है और जब भी इस प्रकार के Traumas होते हैं उसके कारण से बहुत गंभीर तरीके की चोटे लगती है और उस व्यक्ति को ICOs में काफी दिनों तक रहना पड़ता है और उसका जो खर्चा है वो बहुत ही बड़ा आता है तो मैं आपके माध्यम से ये भी जाना चाहूंगी मंत्री जी से कि इस दोरान जब तक आप Trauma Centers जो हैं वो स्थापित नहीं कर पा रहे हैं जितने भी हमारे लोग में irrespective of terms and conditions वो जहां पे भी admit होते हैं किया सरकार उनकी उपचार का खर्चा उठाने के लिए तैयार है और क्या आप आसवाशन देते हैं और मेरा last question ये है कि जब तक हम Trauma Centers थापित नहीं कर लेते हैं उस दोरान में जितने भी हमारे अस्पताल हैं शाहे वो District Hospitals हो या first contact जिसको हम Community Health Center कह रहे हैं वहाँ पे जो भी हमारे डॉक्टर्स काम कर रहे हैं अद्यक जी ATLS जिसको हम कहते हैं Advanced Trauma Life Support इसकी एक course होती है जिसमें डॉक्टर्स को सिखाया जाता है कि कभी भी जब भी ये टॉक्टर्स को सिखाया जाता है कि सारे जो भी डॉक्टर्स एमर्जन्सी में काम कर रहे हैं उन्हें ATLS के अंतरगत उन्हें सिक्षित या प्रसिक्षिन प्रवाइड करेगी उन्हें सवाल जो प्रसिक्षित एक था उसका ही लगभग रूप अंतर है हम पुना कर रहे हैं कि हमारे पास 36 Trauma Center है तीन Trauma Center पूर रूप से है चिकिस्तिकों की आप जानते हैं कमी है हम लगतार बढ़ाने के लिए काम कर रहे हैं हमने बिग्यापन निकाले हैं और उसको बेतन भी बढ़ाने के लिए लिखा है पहले धाई लाग था अब हमने पांच लाग करने का काम किया है और इसके अलावा नो Trauma Center हमारे चिकिसा सिच्छा विवात के वो भी काम कर रहे हैं हमारे पास हर जिस्टिक में मेडिल कालेज बन रहे हैं वहां Trauma Center के मरीजों का इलाज किया जाएगा और Tercory Care की सारी सुदाएं मेडिल कालेज में उपलब 75 के 75 में उसलिए हम काम कर रहे है अध्यक जी मैं एक तो पूछना चाहूंगी कि जो Trauma Center का अस्वाशन दिया जा रहे है उसका अगर समय सुनेश्चित हो जाए तो मुझे लगता है जितने भी विधायक गण यहां पे हैं वो अपने छेत्र में जवाब देही के लिए कम से कम रेडी रहेंगे कि हाँ ये समय दिया गया है और दूसरा मेरा एक निवेदन है मंत्री जी से कि जोनपूर जनपर में सिर्फ चार बेड के ICU के साथ एक सिर्फ नाम के लिए Trauma Center है जो सिर्कोनी में काम कर रहा है तो क्या वहाँ पे ICU Beds को बढ़ाया जाएगा और जो मूलबूद सुविधाय हैं क्या वहाँ पर काम कर रहे हैं कई जिगें बढ़ाये हैं और जोनपूर में भी बढ़ाने के लिए प्रयास करें लागनी कह रही हैं शायद सरकार को आईना दिखा कर कह रही हैं बस तीन ही आपके पास Trauma Center लागनी Trauma Center के मुद्य को सदन में उठाती है इस वारान उन्होंने बताया कि स् जबूती के लिए Trauma Center कितना महतवपूर है इस वारान रागनी सोनकर ने प्रयागराच शूट आउट का भी जिक्र किया जनपदवार Trauma Center कोलने की मांग की रागनी की और से कहना कि आपके पास सरक तीन Trauma Center है तो प्रजेश पाठक असहज दिखे जब आप तो दिया लेकिन ये कहने में परिशानी भी शायद हुई ही होगी